Hello students, IB technical classes के यूट्यूब चैनल पर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग Differential Relay के बारे में डिस्कशन करने जा रहे हैं, डिस्कशन और इसके बारे में यानी Differential Relay से रिलेटेड जो भी टॉपिक्स है, यानी हम लोग किस तरह से अल्टरनेटर का प्रोटेक्शन करेंगे, ट्रांसफार्मर का प्रोटेक्शन करेंगे, बस बार प्रोटेक्शन करेंगे, इसके अलावा फीडर प्रोटेक्शन, ट्रांसमिशन प्रोटेक्शन, तो बहुत सारा हम लोग प्रोटेक्शन Differential Relay से के रिलेटेड देखने जा रहे हैं। तो वीडियो पूरा देखिएगा, आपको बहुत सारा टॉपिक, बहुत सारा आपको कंसेप्ट आज के इस वीडियो में क्लियर होने वाला है। और इसके अलावा फर्दर कुछ टॉपिक पर हम डिस्कशन करेंगे, जैसे अल्टरनेटर के अंदर Differential Relay के अलावा भी और कौन सा प्रोटेक्शन यूज़ किया जाएगा, ट्रांसफार्मर के अंदर डिफरेंशियल के अलावा कौन सा प्रोटेक्शन यूज़ करेंगे, ट्रांसमिशन के अंदर कौन सा यूज़ करेंगे डिफरेंशियल के अलावा। तो बहुत सारा टॉपिक आज के इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं, तो वीडियो पूरा देखिएगा तो बहुत सारा इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगा। तो हम लोग सबसे पहले Differential Relay की बात करते हैं। तो बहुत बेसिक चीज़ है Differential Relay। नाम से पता चला Differential Relay का मतलब क्या है कि ये डिफरेंस को मेज़र करता है, यानी किसी दो इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी के अंदर अगर डिफरेंस होगा तो ये रिले उसको सेंस कर लेगा और फिर रिले ऑपरेटिंग कॉइल एनर्जाइज होकर सर्किट ब्रेकर को ट्रिप करेगा। काम कैसे करता है, तो इसमें दो टाइप होता है, एक करंट Differential Relay होता है और दूसरा वोल्टेज Differential Relay होता है। तो मेनली तौर से करंट Differential Relay का ही यूज़ हर जगह पर किया जाता है, तो हम लोग उसी पर फोकस करेंगे। वोल्टेज Differential Relay भी आसान होता है, लेकिन ज़्यादातर उसकी आवश्यकता नहीं पड़ती है। तो हम लोगों का अगर मान के चलिए किसी भी वाइंडिंग को हमको प्रोटेक्ट करना है, तो इस वाइंडिंग को प्रोटेक्ट करना है तो हमको Differential Relay लगाना है। तो हम क्या करेंगे, इसके दोनों साइड आइडेंटिकल सीटी लगाएंगे। आइडेंटिकल सीटी मतलब करंट ट्रांसफार्मर लगाएंगे। आइडेंटिकल कहने का मतलब सेम रेशियो में, जितना रेशियो का ये वाला सीटी होगा उतना ही रेशियो का ये सीटी होगा। रेशियो भी लेकर आपको दिखाएंगे। तो हम इसको क्या करेंगे, आपस में कनेक्टेड कर देंगे। जिस वायर के द्वारा हम कनेक्ट करते हैं इस वायर को हम लोग पायलट वायर कहते हैं, ठीक है। पायलट वायर जिस वायर के द्वारा दोनों सीटी का हम लोग कनेक्ट करते हैं। ये सीटी है तो सीटी के डिटेल यानी सीटी के बारे में डिटेल आपको वीडियो मिल जाएगा। जब हमने पढ़ाया था सब स्टेशन, तो वहाँ वाला सब स्टेशन वाले वीडियो में सर्च कीजिएगा प्लेलिस्ट में, तो सीटी पर आपको वीडियो मिल जाएगा। सीटी में हम लोग दो वाइंडिंग होती है, एक प्राइमरी और सेकेंडरी। तो यहाँ पर जो ट्रांसमिशन लाइन है वही प्राइमरी का ऐसा काम करेगा, और जो वाइंडिंग बांधे हुए हम लोग करंट ट्रांसफार्मर का ये वाली वाइंडिंग जो दिखाई वो सीटी की सेकेंडरी साइड दिखाया है। तो प्राइमरी सेकेंडरी हो गया। इसमें एक नॉन रेशियो के अंदर करंट की वैल्यू हम लोग चेंज करते हैं। तो सपोज हम मान ले रहे हैं ये कितना रेशियो का है, हंड्रेड इस टू फाइव रेशियो का ये सीटी है, और आइडेंटिकल बोल रहे हैं तो ये भी हंड्रेड इस टू फाइव का है। यानी इसके अगर primary side hundred ampere current flow होगा तो ये कितना में कन्वर्ट करेगा, फाइव एम्पेयर के अंदर ये स्टेप डाउन करेगा, फाइव एम्पेयर के अंदर ये कन्वर्ट करेगा, चेंज करेगा। तो ये आइडेंटिकल है और ये भी दोनों एक जैसा है। तो अगर हंड्रेड एम्पेयर आ रहा है तो ये भी फाइव एम्पेयर और ये भी फाइव एम्पेयर आएगा। और इसको कॉम्बिनेशन यानी सीटी और रिले ऑपरेटिंग कॉइल को मिलाकर हम लोग एक रिले बना रहे हैं, इसी को हम लोग Differential Relay बनाएंगे। तो और यहाँ पर क्या बांध दे रहे हैं, एक वाइंडिंग बांध दे रहे हैं, कॉइल बांध दे रहे हैं। इसी कॉइल को हम लोग क्या बोलते हैं, रिले ऑपरेटिंग कॉइल बोलेंगे, ठीक है। यानी इसी कॉइल के अंदर जब करंट होगा तो रिले एनर्जाइज्ड होगा और एनर्जाइज्ड होगा तो स्ट्रिप सर्किट को क्लोज करेगा और सर्किट ब्रेकर के कॉन्टैक्ट को ओपन करेगा। तो हमको ये मेनली समझना है कि ये किस तरह से काम करता है। ये तो कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड हो गया, दोनों साइड जो भी वाइंडिंग को प्रोटेक्ट करना है, चाहे अल्टरनेटर की वाइंडिंग हो या ट्रांसफार्मर की वाइंडिंग हो या किसी अदर एप्लीकेशन की कोई भी चीज़ की वाइंडिंग हो, उसको प्रोटेक्ट करना है तो आइडेंटिकल दोनों साइड सीटी लगाएंगे और सीटी के दोनों साइड वायर के द्वारा कनेक्ट करेंगे जिसको पायलट वायर बोलेंगे, और बीच में एक कॉयल लगाएंगे जिसको रिले ऑपरेटिंग कॉयल बोलेंगे। तो अब ये काम कैसे करेगा, तो नॉर्मल अवस्था में मालूम है कि जो भी वाइंडिंग है इसके साथ जितना करंट आ रहा है, मान के चलिए अगर हंड्रेड एम्पियर आ रहा है यहाँ पर, तो इसके दूसरे साइड भी कितना एम्पियर जाएगा, हंड्रेड एम्पियर जाएगा। तो इसका मतलब क्या है, नॉर्मल कंडीशन कहने का मतलब जब इसमें कोई भी फॉल्ट नहीं हुआ है, कोई भी करंट लीकेज नहीं हो रहा, तो उस अवस्था में जितना इंटरिंग करेंगे उतना ही लीविंग करंट होगा। हंड्रेड एम्पियर अगर आ रहा है तो हंड्रेड एम्पियर लीव करेगा, ठीक है। तो इस अवस्था में क्या होगा, तो यहाँ पर सौ, तो ये ट्रांसफार्मर कैसा है, हंड्रेड इस टू फाइव रेशियो का, और ये भी हंड्रेड इस टू फाइव रेशियो का। तो ये कितना करंट देगा, तो अगर हंड्रेड इस टू फाइव का प्राइमरी में हंड्रेड आ रहा है तो यहाँ पर कितना मिल जाएगा हमको, फाइव एम्पियर करंट मिल जाएगा। और ये चूंकि हंड्रेड एम्पियर वाला है तो इसके सेकेंडरी साइड भी हमको कितना मिल जाएगा, फाइव एम्पियर करंट मिल जाएगा। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब ध्यान से देखिए कि हंड्रेड एम्पियर के क्रॉस अगर फ्लो हो रहा है प्राइमरी, तो इसका नॉन रेशियो के हिसाब से हंड्रेड इस टू फाइव रेशियो में चेंज करेगा, फाइव एम्पियर हमको यहाँ पर मिल गया। तो अब ये फाइव एम्पियर इधर से आ रहा है, यहाँ पर आएगा ये और ऊपर जाना चाहेगा, लेकिन ऊपर से कौन आ रहा है, फाइव एम्पियर इधर से भी आ रहा है और ये नीचे आना चाहेगा, तो नीचे आना चाहेगा, इधर से फाइव एम्पियर आ रहा था, इधर से भी फाइव एम्पियर आ रहा था, तो दोनों जब करंट की वैल्यू इक्वल होगी तो इसका मतलब दोनों एक दूसरे को अपोज करेगा। और यहाँ पर क्या है, रिले ऑपरेटिंग कॉइल के अंदर कोई भी रिजल्टेंट करंट फ्लो नहीं होगा नॉर्मल कंडीशन में, यानी कि जब करंट की वैल्यू दोनों सीटी के साइड सेम होगी तो, ठीक है। तो ये हंड्रेड एम्पेयर इधर नहीं तो इधर नहीं आने दे रहा है ये वाला, तो क्या हो जाएगा, ये वाला पाँच एम्पेयर इधर चला आएगा और ये वाला पाँच एम्पेयर इधर चला आएगा, यानी आपका ये वाला पाँच एम्पेयर अपना पाथ फॉलो करेगा, ये पाँच एम्पेयर अपना पाथ फॉलो करेगा और यहाँ पर कोई भी करंट फ्लो नहीं करेगा नॉर्मल कंडीशन के अंदर। तो ये तो पहली बात हो गई, जब आपका कंडीशन नॉर्मल है तो। अगर फॉल्ट होगा तो क्या होगा, ध्यान से समझ लीजिए। अगर फॉल्ट होता है तो मान के चलिए हम दिखा रहे हैं अर्थ फॉल्ट, तो अर्थ फॉल्ट हो गया तो हमको मालूम है कि जितनी भी करंट यहाँ पर आएगी वो सेम करंट आगे नहीं जाएगा, क्योंकि अर्थ फॉल्ट हो गया है तो यहाँ से करंट लीकेज हो जाएगा और अर्थ की तरफ आएगा, अर्थ से रिटर्निंग हो जाएगा। तो यहाँ पर मान के चलिए 100 एम्पियर आ रहा था तो यहाँ से आपका 20 एम्पियर इधर चला गया अर्थ की तरफ, बचा कितना, 80 एम्पियर चला गया। हम एग्जाम्पल के लिए ले रहे हैं, ज़्यादा भी करंट जा सकता है, डिपेंड करेगा किस तरह का आपका अर्थ फॉल्ट हो रहा है, कितना ज़्यादा इंसुलेशन फेलवर होगा उतना ही ज़्यादा अमाउंट में करंट अर्थ की तरफ आएगा, वहाँ से रिटर्न जाएगा। तो हम मान के चल रहे हैं हल्का फॉल्ट हुआ था, 20 एम्पियर इधर से जा रहा था तो बाकी बचा हुआ करंट आगे लोड की तरफ जा रहा है, ठीक है। इधर लोड दिखाया हुआ है, इधर से ट्रांसमिशन सप्लाई आ रही है, बीच में आपका इक्विपमेंट लगा हुआ है। तो इसकी वाइंडिंग को प्रोटेक्ट करना है तो हमने Differential Relay लगाया हुआ है। तो अब क्या देखिए, जैसे ही फॉल्ट हुआ तो फॉल्ट हो गया तो 20 एम्पियर इधर आया, अब यहाँ पर कितना करंट बचा है तो 80 एम्पियर करंट बचा है। हमको मालूम है कि नॉन रेशियो में चेंज करेगा तो नॉन रेशियो के हिसाब से अब यहाँ पर 100 आ रहा था तो 5 एम्पियर में चेंज कर रहा था, लेकिन अब तो 100 आ नहीं रहा है तो अब कितना आ रहा है, 80 आ रहा है। तो 80 के हिसाब से आप यहाँ पर रेशियो देखिए तो इस रेशियो के अनुसार कितना होगा तो आपका 4 एम्पियर करंट यहाँ पर अब आएगा, ठीक है, रेशियो के हिसाब से। तो अब आप ध्यान से देखिए कि यहाँ पर तो 5 एम्पियर आ रहा है, लेकिन यहाँ पर कम करंट आने की वजह से एक नॉन रेशियो में यहाँ पर सीटी लगा हुआ है, जिसके कारण यहाँ पर करंट की वैल्यू कम होगी और वो करंट कितना माना हमने 5 एम्पियर। अब यहाँ पर उससे कम भी आ सकता है, ज़्यादा भी आ सकता है, डिपेंड करेगा किस टाइप का फॉल्ट है। तो करंट जितना हेवी फॉल्ट होगा उतना ही यहाँ पर करंट आएगा, वहाँ पर उतना करंट कम होगा तो यहाँ पर भी करंट की वैल्यू कम हो जाएगी। तो अब ध्यान से समझने वाली बात यह है कि जैसे ये 4 एम्पेयर आ रहा है करंट इधर से, तो अब क्या है, यहाँ से देखिए 5 एम्पेयर आ रहेगा अब, और यहाँ से कितना आ रहा है, 4 एम्पेयर आ रहा है, ठीक है। तो अब डिफरेंस कितना का हो गया, तो अब डिफरेंस हो गया 1 एम्पेयर का। तो 1 एम्पेयर यानी इसके क्रॉस यानी यहाँ पर कितना फ्लो होगा, तो अब 4 ही एम्पेयर। अब चूंकि इधर से 4 और इधर से 5 है तो 1 एम्पेयर का डिफरेंस क्या होने लगेगा, इस रिले ऑपरेटिंग कॉइल से फ्लो होने लगेगा। और 1 एम्पेयर इधर से अब आएगा, इधर से 4 आर था, टोटल मिलकर यहाँ पर फिर से 5 एम्पेयर, यानी इस वाले सर्किट में 5 एम्पेयर फ्लो होगा और इधर वाले सर्किट के अंदर इस सीटी के क्रॉस 4 एम्पेयर फ्लो होता रहेगा और बीच में 1 एम्पेयर का डिफरेंस फ्लो होगा। बस यही बात मैं समझने की थी। ये 1 एम्पेयर जैसे ही फ्लो होगा तो अब यहाँ पर रिले ऑपरेटिंग कॉइल कर लेगा क्या, एनर्जाइज्ड हो जाएगा और यहाँ से सर्किट ब्रेकर के कॉन्टैक्ट को वो ओपन करा देगा। ये पहले ट्रिप सर्किट क्लोज होगा, उसके बाद सर्किट ब्रेकर के कॉन्टैक्ट को ओपन कराएगा।
एक और चीज़ ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ पर आपको देखना होगा वो रिले करंट सेटिंग कितना है। को अगर मान के चलिए वन एम्पेयर यहाँ पर करंट आ रहा है, लेकिन हमने वन एम्पेयर करंट पर सेटिंग नहीं किया, हम चाह रहे हैं कि तीन एम्पेयर जब फ्लो होगा तो रिले ऑपरेटिंग कॉइल होगा, तो ये वन एम्पेयर सफिशिएंट नहीं होगा उस समय। अगर तीन एम्पेयर पर आपने सेटिंग किया है तो अगर वन एम्पेयर फ्लो होगा तब भी ये सर्किट को क्लोज नहीं करेगा और आपका सर्किट ब्रेकर का कॉन्टैक्ट ओपन नहीं होगा। लेकिन जैसे ही यहाँ पर डिफरेंस अब मान के चलिए तीन एम्पेयर का डिफरेंस आएगा तो ये क्या कर देगा, आप पर्याप्त मैग्नेट बना देगा, जिसके कारण आपका सर्किट क्लोज कर देगा ट्रिप सर्किट, और वहाँ से फिर सर्किट ब्रेकर का कॉन्टैक्ट ओपन होगा। तो ये आपको आई होप क्लियर हो गया होगा बेसिक Differential Relay किस तरह से काम करता है। तो ये तो पहला बेसिक बात हो गई Differential Relay किस तरह से काम करता है। अब हम बात करते हैं प्रोटेक्शन की। तो अब सेम अगर हम अल्टरनेटर प्रोटेक्शन की बात करें तो सेम अगर मान लीजिए इस वाइंडिंग का नाम हम क्या दे दें, अल्टरनेटर नाम दे देते हैं, तो ये क्या हो गया, अब अल्टरनेटर का प्रोटेक्शन के लिए यूज़ हो गया। सेम आपका क्या कर दीजिए, आप फेस वाइंडिंग जो भी है उसके दोनों साइड आइडेंटिकल सीटी लगा दीजिए और बीच में रिले ऑपरेटिंग कॉइल लगा दीजिए, पायलट वायर दौड़ाकर दोनों को कनेक्ट कर दीजिए, बीच में रिले ऑपरेटिंग कॉइल, जैसे ही करंट का डिफरेंस आएगा ये इसको सेंस कर लेगा, यहाँ से आपका पर्याप्त मैग्नेट बनेगा और सर्किट ब्रेकर का कॉन्टैक्ट को ओपन करने का काम करेगा। तो ये तो अल्टरनेटर प्रोटेक्शन की बात हो गई। अब अल्टरनेटर प्रोटेक्शन का एक वाइंडिंग हमने देखा है, कोई ज़रूरी नहीं अल्टरनेटर, अल्टरनेटर के अंदर तो थ्री वाइंडिंग होती है, तो हम क्या करेंगे, आपका जो भी थ्री फेज वाइंडिंग है तो प्रत्येक winding R phase, Y phase और बी फेज, प्रत्येक फेज के साथ क्या लगा देंगे, सीटी लगा देंगे हम, है ना, और इस सीटी को आपस में कनेक्ट कर देंगे। इसका सीटी को हम लोग स्टार में कनेक्ट कर देते हैं और बाकी ये वाला जो दूसरे साइड का होगा इसमें हम लोग आपस में इस तरह कनेक्ट करेंगे और बीच में आपका रिले ऑपरेटिंग कॉइल को लगा देंगे। तो सेम पहले ही की तरह आपका कनेक्शन होगा, केवल अंतर इतना है कि आप प्रत्येक फेज के दोनों साइड आइडेंटिकल सीटी लगा हुआ होगा और पायलट वायर के द्वारा दोनों को कनेक्ट कर देंगे और यहाँ पर क्या कर देंगे, बीच में रिले ऑपरेटिंग कॉइल लगा देंगे। अब ध्यान देने वाली बात यह है कि जैसे हमने यहाँ पर अर्थ फॉल्ट लगाया, लेकिन अगर मान के चलिए फेस टू फेस फॉल्ट आता है तब भी आपका Differential Relay काम करेगा। तो जैसे ही फेस टू फेस फॉल्ट होगा तो यहाँ पर जो करंट आ रहा था, मान के चलिए 100 एम्पेयर करंट आ रहा है, तो ये 100 एम्पेयर तो यहीं से रिटर्न हो जाएगा। तो अब यहाँ पर आपका सेम करंट फ्लो नहीं होगा, तो जितना हेवी शॉर्ट होगा उसके ज़्यादा से ज़्यादा करंट रिटर्न कर जाएगा। तो यहाँ पे मान के चलें आपका 20 एम्पेयर इधर बचा, तो अब 20 एम्पेयर के क्रॉस फ्लो होगा तो यहाँ पर अब कब करंट आएगा, कम करंट आएगा, तो इसके क्रॉस जो आपका रिले ऑपरेटिंग कॉइल लगा हुआ होगा उतना डिफरेंस करंट यहाँ पर फ्लो होगा और क्या करेगा वो रिले ऑपरेटिंग कॉइल को एनर्जाइज करके सर्किट ब्रेकर कॉन्टैक्ट को ओपन करने का काम करेगा।
तो इसी तरह यानी ये अर्थ फॉल्ट के लिए भी आपको उपयोगी है, अर्थ फॉल्ट में भी प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा और साथ ही साथ लाइन टू लाइन फॉल्ट हो जाता है तो भी Differential Relay आपको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने का काम करेगा। लेकिन अगर मान के चलिए यहाँ पर बाहर में फॉल्ट होता है तो ये रिले आपका ऑपरेट नहीं करेगा, इसीलिए Differential Relay को ऑलवेज इंटरनल फॉल्ट प्रोटेक्शन के लिए हम लोग यूज़ करते हैं, एक्सटर्नल के लिए ये काम नहीं करेगा। अगर मान के चलिए फॉल्ट यहाँ पर हुआ तो यहाँ पर होगा, तो आप मान के चलिए 100 एम्पेयर है तो 100 एम्पेयर बढ़ के फॉल्ट करंट यहाँ पर आ रहा है तो 100 एम्पेयर यहाँ पर भी फ्लो होगा और 100 एम्पेयर यहाँ पर भी फ्लो होगा और बाकी करंट यहाँ से रिटर्न आ जाएगा। तो दोनों के अक्रॉस जब सेम करंट फ्लो होगा तो यहाँ पर कोई भी करंट फ्लो हो नहीं होगा और ये इसको सेंस नहीं करेगा, इवन आपका अर्थ फॉल्ट हो गया है तब भी। तो अगर जो भी प्रोटेक्टिंग डिवाइस है उसके बाहर में फॉल्ट होता है तो ये इसको सेंस नहीं कर पाएगा। ओनली इंटरनल फॉल्ट प्रोटेक्शन के लिए हम लोग Differential Relay का यूज़ करते हैं। आइदर आपका अर्थ फॉल्ट हो या आपका लाइन टू लाइन यानी फेज फॉल्ट हो, हर तरह के फॉल्ट को ये सेंस करेगा। तो I hope ये पूरा आपको Differential Relay क्या है। दूसरा बात अल्टरनेटर प्रोटेक्शन में किस तरह से ये काम करेगा, दो बात आपको हमने बता दिया। अब तीसरी बात जो हम बताने जा रहे हैं वो तीसरा बात क्या है आपका कि ट्रांसफार्मर में ये किस तरह से काम करेगा। तो ट्रांसफार्मर में थोड़ा सा आपको अंतर डिफरेंस समझना पड़ेगा। अल्टरनेटर प्रोटेक्शन से थोड़ा सा इसमें चेंजिंग करते हैं हम लोग किसमें, Differential Relay में। अगर हम लोग ट्रांसफार्मर प्रोटेक्शन की बात करते हैं तो, तो क्या चेंजिंग करेंगे, तो चेंजिंग हमारा क्या होगा कि हम लोग यहाँ पर आइडेंटिकल सीटी नहीं लगाएंगे। ध्यान से समझिएगा, आइडेंटिकल सीटी आपका ट्रांसफार्मर में यूज़ नहीं होगा और केवल यही ट्रांसफार्मर का ही केस है जिसमें Differential Relay में हम लोग आइडेंटिकल सीटी दोनों साइड नहीं लगाते हैं, क्योंकि ट्रांसफार्मर या तो स्टेप अप होता है या स्टेप डाउन होता है, इसीलिए हम लोग उसी के अनुसार इस तरह का रेशियो लेंगे कि हमारा सेकेंडरी साइड दोनों का सीटी सेम आए। तो हम आपको डायग्राम बनाकर बताते हैं। जैसे आपका हम मान के चलिए एक तरफ डेल्टा भी हो सकता है, स्टार भी, कोई भी कनेक्शन आपका ट्रांसफार्मर का हो सकता है। तो किसी भी तरह का कनेक्शन हो आप क्या लगाइएगा, दोनों साइड सीटी लगाएंगे, ठीक है। ये आपका ट्रांसफार्मर हो गया, थ्री फेज ट्रांसफार्मर। तो जो भी आप सीटी लगाइएगा, यहाँ पर सीटी लगाइएगा, तो ये सीटी जो आपस में आप कनेक्ट कीजिएगा पायलट वायर से, तो इस सीटी का कनेक्शन हमारा किस तरह का होगा, इस सीटी का कनेक्शन हम लोग इस तरह से करेंगे कि ये आपस में क्या रहे, ये आपस में जो दोनों साइड हम सीटी लगाएंगे ये आइडेंटिकल नहीं रहेगा। क्यों नहीं, अगर मान के चलिए फॉर एग्जांपल हम ले रहे हैं कितना, अगर हम लोग 11 केवी 11 K V is to four forty volts transformer ले रहे हैं। तो हमको मालूम है कि जब हम लोग स्टेप डाउन करते हैं तो करंट की वैल्यू क्या होती है, बढ़ती है, सेकेंडरी साइड करंट का वैल्यू बढ़ेगा। तो अगर हम फॉर एग्जांपल मान रहे हैं कि यहाँ पर आपका कितना है, 100 एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है, तो हमने स्टेप डाउन किया तो करंट इस साइड बढ़ेगा, तो सीटी, ये सीटी ट्रांसफार्मर जो था ये मेन ट्रांसफार्मर, इसके साइड करंट की वैल्यू बढ़ी और वो कितना करंट है, 500 एम्पियर है, ठीक है। ये ट्रांसफार्मर लगाए यानी hundred is to hundred ampere primary side flow हो रहा है, तो सेकेंडरी साइड 500 एम्पियर फ्लो हो रहा है प्रति एक फेज से। तो हम लोग सीटी किस तरह का लगाएंगे, तो सीटी हम लोग इस तरह का लगाएंगे कि जो भी रिले ऑपरेटिंग कॉइल है इसका रेशियो इस तरह हो कि रिजल्टेंट करंट इसके क्रॉस क्या हो, जीरो फ्लो हो। तो हमको क्या करना होगा, तो यहाँ पर अगर हम ये वाला सीटी, पहला सीटी जो यहाँ पर लगा रहे हैं, तो ये अगर हम लोग हंड्रेड इस टू फाइव का ले रहे हैं तो हमको कितना करंट मिल जाएगा, इसके अक्रॉस पाँच एम्पेयर करंट फुल मिलेगा हमको, ठीक है। तो लेकिन यहाँ पर का जो सीटी लगाएंगे हम, वो सीटी कितना का होगा, वो हंड्रेड इस टू फाइव रेशियो का नहीं होगा, बल्कि हमको कितना लेना होगा, five hundred is to five ratio का सीटी लेना होगा। ध्यान से समझिएगा, five hundred is to five ratio का आपको सीटी लेना होगा। अगर इसका प्राइमरी साइड यानी इसका जो लाइन है 500 एम्पेयर फुल होगा तो ये इसको कितना में चेंज करेगा, 5 एम्पेयर में चेंज करेगा। तो यहाँ से जब इसको 5 एम्पेयर मिलेगा, ये 5 एम्पेयर यहाँ से आना चाहेगा तो इधर से भी 5 एम्पेयर, इधर से 5 एम्पेयर, तो रिजल्टेंट करंट क्या हो जाएगा, यहाँ पर ज़ीरो हो जाएगा। अगर आप सेम रेशियो कर लेते हैं, हंड्रेड इस टू फाइव रेशियो कर लेते हैं, तब क्या होता, तो हंड्रेड इस टू फाइव रेशियो कर लीजिएगा, तब तो यहाँ पर हंड्रेड रेशियो के हिसाब से पाँच मिल रहा है, लेकिन वहाँ पर 500 एम्पेयर है तो उसके अकॉर्डिंग आपका करंट की वैल्यू क्या हो जाएगी, आपका ज़्यादा हो जाएगा, यानी 500 एम्पेयर करंट है तो लगभग 25 एम्पेयर आपको सेकेंडरी साइड मिल जाएगा और उतना का डिफरेंस यहाँ पर फुल होने लगेगा। तो हम चाह रहे हैं नॉर्मल अवस्था के अंदर कोई भी करंट फ्लो नहीं हो, चूँकि ट्रांसफार्मर का रेटिंग अलग अलग होता है, प्राइमरी अलग साइड करंट फ्लो होता है, सेकेंडरी अलग साइड करंट फ्लो होता है, उसी लिए हम लोग को सीटी भी दोनों साइड आइडेंटिकल नहीं लगाएंगे। यहाँ पर अगर हंड्रेड इस टू फाइव का सीटी लगा हुआ है तो यहाँ पर फाइव हंड्रेड इस टू फाइव का सीटी लगाएंगे, ताकि दोनों साइड का जो सेकेंडरी करंट है वो सेम हो। यहाँ पर पाँच एम्पेयर तो इधर से भी पाँच एम्पेयर और रिजल्टेंट करंट हमारा क्या हो जाए, ज़ीरो हो जाए, ठीक है। ये बात समझ में आ गई होगी नॉर्मल कंडीशन का। अगर किसी भी तरह का आपका फॉल्ट होता है, चाहे आपका इधर फॉल्ट हो चाहे कहीं पर भी इंसुलेशन फेलियर हो जाए, अर्थ फॉल्ट हो गया, तो अब हमको मालूम है क्या कि यहाँ पर जो करंट आ रहा है, अब लीकेज होगा तो लीकेज होगा, इंडक्शन कम होगा, यहाँ पर करंट की वैल्यू आपका घट जाएगा। तो अब 500 फ्लो होना था लेकिन लीकेज की वजह से आपका 400 ही यहाँ पर प्रोड्यूस हो रहा है, 400 लोड की तरफ जा रहा है। तो अब 400 होगा तो यहाँ पर 500 फ्लो हो रहा था तब तो 5 एम्पेयर हो रहा था, लेकिन अब 400 होगा तो करंट कितना आएगा, 4 एम्पेयर। तो अब यहाँ से 4 एम्पेयर करंट जाएगा तो डिफरेंस कितना हो गया, 1 एम्पेयर का डिफरेंस हो गया, और ये क्या कर लेगा, इसको सेंस कर लेगा। तो हमने आपको नॉर्मल कंडीशन भी बताया और फॉल्ट कंडीशन भी बताया। बस आपको ध्यान ये रखना ट्रांसफार्मर प्रोटेक्शन में कि Differential Protection की जब बात करेंगे तो दोनों साइड का जो सीटी होगा वो आइडेंटिकल नहीं होगा। ट्रांसफार्मर जैसा स्टेप अप है या स्टेप डाउन हो उसी के अनुसार हम लोग सीटी की वैल्यू को भी चेंज करेंगे और सीटी का जो सेकेंडरी साइड का करंट है वो दोनों साइड नॉर्मल अवस्था में सेम होना चाहिए, ताकि नॉर्मल कंडीशन में रिले ऑपरेटिंग कॉइल से कोई भी करंट फ्लो नहीं हो। तो ये तो आपका ट्रांसफार्मर प्रोटेक्शन से बात हो गया। एग्जैक्ट डायग्राम हमने नहीं बनाया, रफली डायग्राम, तो एग्जैक्ट डायग्राम देख लीजिएगा, वर्किंग हमने आपको समझा दिया। ये दूसरा प्रोटेक्शन हो गया ट्रांसफार्मर प्रोटेक्शन। अब आपका इसके बाद वाला जो प्रोटेक्शन है वो बहुत आसान, Differential Relay की सहायता से जो भी प्रोटेक्शन करेंगे आप बहुत आसान होगा। तो इसके बाद आपका फीडर प्रोटेक्शन है। फीडर प्रोटेक्शन में हम लोग क्या करेंगे, तो नॉर्मल जो भी फीडर है, ट्रांसमिशन लाइन है, मान के चलिए इस तरह से ट्रांसमिट डॉटेड से दिखा देते हैं, ये पूरा आपका ट्रांसमिशन लाइन है या फीडर है, तो सेम जैसे आर फेज है उसी तरह वाई उसी तरह बी फेज भी होगा और सेम दोनों साइड से आइडेंटिकल सीटी लगाएंगे। दोनों साइड आइडेंटिकल सीटी लगाकर हम लोग रिले ऑपरेटिंग कॉइल लगा देंगे, जैसे आर के लिए लगाए और सेम वाई के लिए भी और सेम बी के लिए भी लगाएंगे, यानी तीन रिले ऑपरेटिंग कॉइल लगाएंगे और आपका अलग अलग हम लोग relay operating coil pilot wire की सहायता से लगाएंगे। ठीक है, तो आपका क्या हो जाएगा, ईच वाइंडिंग प्रोटेक्ट हो जाएगा, आर है वाई है बी है, तो यहाँ पर आपका दोनों साइड आइडेंटिकल सीटी होगा, केवल डिफरेंस किस में है, ट्रांसफार्मर वाले में, बाकी सब जगह पर आइडेंटिकल सीटी लगा हुआ होता है। तो अब देखिए Differential Relay अगर हम लोग फीडर की बात करें या हम लोग क्या करें ट्रांसमिशन लाइन की, तो जनरली हम इस, इसका यूज़ Differential Relay का यूज़ हम लोग नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे, तो देखिए आपको पूरा पायलट वायर क्या करना पड़ेगा, दौड़ाना पड़ेगा। तो ये पायलट वायर जब दौड़ाइएगा ट्रांसमिशन के साथ साथ तो कॉस्ट क्या हो जाएगा आपका, बहुत ज़्यादा महंगा हो जाएगा। इसीलिए हम लोग फीडर प्रोटेक्शन या ट्रांसमिशन प्रोटेक्शन के लिए हम लोग Differential Relay का उपयोग नहीं करते हैं। तो कौन सा करेंगे हम लोग, आगे उसकी चर्चा करेंगे, लेकिन बहुत साधारण है Differential Protection. दोनों साइड आप सीटी लगा दीजिए ईच लाइन के क्रॉस, तो आपका क्या हो जाएगा, Differential Protection हो जाएगा। इसके अलावा बस बार प्रोटेक्शन होता है, तो बस बार प्रोटेक्शन में क्या करेंगे, जो भी बस होगा इसके अक्रॉस भी हम लोग सेम आइडेंटिकल सीटी लगाएंगे। मान के चलिए बस बार क्या है, तो आपको मालूम होगा, पढ़ा होगा आपने कि नंबर ऑफ इनकमिंग और नंबर ऑफ आउटगोइंग हम लोग इससे कनेक्ट कर सकते हैं। तो हमने देखा है एक इनकमिंग और दो आउटगोइंग दिखा रहे हैं, आप ज़्यादा भी दिखा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इनकमिंग करंट से हम लोग माना कि इनकमिंग से कितना, ये बस बार था जिसको हमको प्रोटेक्ट करना है, तो इस बस के बार के क्रॉस दो आउटगोइंग जा रहा है और एक इनकमिंग है, तो यहाँ से करंट कितना आएगा, तो 100 एम्पेयर मान ले रहे हैं, और इधर से कितना आएगा, 50 एम्पेयर जा रहा है, इधर से जितना आ रहा है वही डिवाइड होकर 50-50 एम्पेयर जाएगा। सेम रेशियो का हम लोग लगाएंगे, यानी मान के चलिए हंड्रेड इस टू फाइव का लगा रहे हैं, तो ईच लाइन के क्रॉस हम लोग हंड्रेड इस टू फाइव का लगाएंगे। तो यहाँ से आप जब सीटी लाइएगा आप तो 100 हो जाएगा, और यहाँ से आप लाइए कनेक्शन करके इस तरह से आप सीटी को कनेक्ट करके लाइए, यहाँ से रिले ऑपरेटिंग कॉइल यहाँ पर लगा दीजिए, ठीक है। ये सीटी लगाया, अब देखिए क्या होगा, यहाँ पर लगाया आप हंड्रेड इस टू फाइव रेशियो का, तो अब किस तरह से ये काम करेगा, तो यहाँ पर हंड्रेड इस टू फाइव रेशियो का आपने लगाया तो ये इस ट्रांसफार्मर को प्रोटेक्ट करना। तो नॉर्मल अवस्था में कोई भी करंट लीकेज नहीं हो रहा, जितना करंट आ रहा था वही डिवाइड होकर आगे लोड की तरफ जा रहा है। तो यहाँ पर हंड्रेड एम्पियर आ रहा है तो हंड्रेड इस टू फाइव रेशियो के हिसाब से यहाँ पर पाँच एम्पियर हमको मिल जाएगा। और यहाँ पर हंड्रेड इस टू फाइव ये भी सेम रेशियो का होगा, लेकिन अब पचास एम्पियर जा रहा है तो इसका सेकेंडरी साइड करंट कितना होगा 2.5 एम्पियर, और यहाँ पर भी कितना होगा 2.5, दोनों मिलकर कितना करंट लाएगा यहाँ पर 5 एम्पियर आ जाएगा, ठीक है। तो इधर से भी 5 एम्पियर, इधर से भी 5 एम्पियर आ रहा है, तो रिजल्टेंट करंट कितना जीरो करंट होगा, ठीक है, नॉर्मल अवस्था में। ध्यान से फिर से इनकमिंग करंट 100 एम्पियर जा रहा था, डिवाइड हो गया, 50 इधर गया, 50 इधर गया, सेम रेशियो का ट्रांसफार्मर हमको लगाना है। हंड्रेड इस टू फाइव का अगर इधर लगा है तो हंड्रेड इस टू फाइव का दोनों जगह पर लगा होगा। तो अब चूंकि हंड्रेड इस टू फाइव का, लेकिन हंड्रेड तो आ नहीं रहा, यहाँ पर पचास आ रहा है, तो पचास के हिसाब से कितना हो जाएगा, अगर सौ आता तो पाँच एम्पियर में चेंज होता, लेकिन पचास आ रहा है तो अढ़ाई एम्पियर में चेंज होगा, यहाँ पर भी पचास आ रहा है तो अढ़ाई एम्पियर, दोनों मिल जाएगा, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा पाँच एम्पियर आ जाएगा, इधर से भी पाँच एम्पियर, इधर से भी पाँच एम्पियर, रिजल्टेंट करंट कितना जीरो करंट हो जाएगा। तो ये नॉर्मल कंडीशन की बात हुई। अगर बस बार के अंदर फॉल्ट हो जाता है, चाहे आपका अर्थ फॉल्ट हो या और कोई फॉल्ट हो, अर्थ मान के चलिए यहाँ पर अर्थ फॉल्ट हमने दिखाया, तो अर्थ फॉल्ट हो गया तो क्या हो गया कि यहाँ पर जैसे ही लीकेज होगा तो अब जो हंड्रेड एम्पियर आ रहा था वो हंड्रेड एम्पियर इसके अक्रॉस सेम करंट नहीं जाएगा। तो मान के चल रहे हैं यहाँ से आपका सौ एम्पियर में से कितना गया, सौ एम्पेयर में से आपका कितना यहाँ पर बीस एम्पेयर लीकेज हो गया, बचा कितना चालीस अस्सी एम्पेयर, तो चालीस इधर से गया और चालीस एम्पेयर इधर से गया, तो चालीस के हिसाब से यहाँ पर टू एम्पेयर, यहाँ पर टू एम्पेयर, तो आया इधर से कितना चार एम्पेयर, चार एम्पेयर, तो यहाँ पर डिफरेंस कितना आ जाएगा वन एम्पेयर का डिफरेंस आ जाएगा और आपका रिले एनर्जाइज्ड हो जाएगा, सर्किट ब्रेकर के कॉन्टैक्ट को ओपन कर देगा। फिर से फॉल्ट यहाँ पर जैसे होगा, कुछ भी लीकेज हो गया, बीस दिखाया, आप पचास भी दिखा सकते हैं, बीस हमने दिखाया, अस्सी एम्पेयर लोड की तरफ जा रहा है तो अस्सी में से चालीस ऊपर चालीस नीचे, तो यहाँ पर दो एम्पेयर, यहाँ पर दो एम्पेयर, टोटल मिलकर चार एम्पेयर, इधर से पाँच आ रहा था, इधर से चार आ रहा था, डिफरेंस कितना हो गया वन एम्पेयर का। जैसे ही वन एम्पेयर का डिफरेंस होगा, रिले ऑपरेटिंग कॉइल एनर्जाइज्ड होकर ट्रिप सर्किट को क्लोज करेगा और आपका सर्किट ब्रेकर का कॉन्टैक्ट ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका बस बार प्रोटेक्शन की रिलेटेड बात हो गई। तो इसमें हमने आपको Differential Relay क्या है, किस तरह से काम करता है वो बता दिया। इसके बाद अल्टरनेटर प्रोटेक्शन आपको बताया, फिर ट्रांसफार्मर प्रोटेक्शन Differential Relay में किस तरह से काम करेगा। इसके बाद हमने आपको फीडर प्रोटेक्शन बताया और लास्ट में हमने आपको बस बार प्रोटेक्शन बताया। तो Differential Relay से रिलेटेड जितना भी प्रोटेक्शन हो सकता था वो सारा कवर हो गया है। अब हम लोग बात करते हैं कि इस Differential Relay के अलावा हम लोग कौन सा प्रोटेक्शन अलग अलग सिस्टम में यूज़ करते हैं। जैसे आपका अगर मान के चलिए हम लोग अल्टरनेटर प्रोटेक्शन की बात करते हैं तो अल्टरनेटर प्रोटेक्शन में केवल हम लोग Differential Relay का यूज़ नहीं करते हैं, इसके अलावा हम लोग अलग से टेम्परेचर सेंसर भी लगाते हैं और भी अदर हम लोग प्रोटेक्शन यूज़ करते हैं। क्या क्या कर रहे हैं आगे हम लोग देखते हैं एक एक करके, जल्दी में थोड़ा सा शॉर्ट में आपको बता देते हैं ताकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको सारा चीज़ याद हो जाए। ठीक है, तो डिफरेंशियल अगर हम लोग अल्टरनेटर की बात करते हैं तो एक आपका होता है टेम्परेचर प्रोटेक्शन, यानी हाई टेम्परेचर जैसे होगा वैसे आपका सेंस कर लेगा। तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, एक व्हीट स्टोन ब्रिज लगा देते हैं। ठीक है, और व्हीट स्टोन ब्रिज के अंदर हम लोग रिले ऑपरेटिंग कॉइल यहाँ पर लगा देते हैं, जो कि आपका नॉर्मल कंडीशन में यहाँ पर कोई भी करंट फ्लो नहीं होगा। तो यहाँ पर अब क्या होगा, यहाँ पर एक टेम्परेचर सेंसर लगा देंगे, थर्मोकपल लगा देंगे जो कि नॉर्मल। अब देखिए किस तरह से काम करेगा, तो जो भी आपकी वैल्यू होगी R one, R two, R three, R four आप नाम दे दिए। ठीक है, आपको व्हीट स्टोन ब्रिज पढ़ा होगा तो आपको मालूम होगा ये दोनों जो रेसिस्टेंस रहता है इन दोनों का रेशियो और इन दोनों का रेशियो जब करंट रेसिस्टेंस की वैल्यू सेम रहती है तो बीच वाला यहाँ पर गैल्वेनोमीटर लगाते थे और इस वाले बीच वाले लीड से बीच वाले कॉइल से कोई भी करंट फ्लो नहीं होगा और आपका जो भी गैल्वेनोमीटर होगा वो नल डिफ्लेक्शन यानी जीरो डिफ्लेक्शन शो करेगा। लेकिन जैसे आपका अनबैलेंस हो जाएगा, एक को हटाए एक को मतलब वैल्यू को चेंज कीजिएगा, ये रेशियो और ये रेशियो जब इक्वल नहीं होगा तो यहाँ पर से करंट फ्लो होने लगेगा। तो सेम वही वर्किंग प्रिंसिपल यहाँ पर ट्रांस अल्टरनेटर के वाइंडिंग के अंदर हीट को चेक करने के लिए हम लोग लगाते हैं। और एक बात आपको आगे ये भी मालूम होगा कि जो भी आपका प्रतिरोध है वे टेम्परेचर के अनुसार चेंज होता है। तो यहाँ पर हम लोग ऐसा उपकरण लगाएंगे जो टेम्परेचर के अनुसार उसका वैल्यू क्या हो जाए, चेंज हो जाए। तो हमने यहाँ पर लगाया इस वाइंडिंग को, यानी जो भी थर्मोकपल हीट सेंसर है इसको लगा देंगे वाइंडिंग के अंदर, स्टेटर वाइंडिंग होगी उस वाइंडिंग के अंदर अलग अलग स्लॉट में घाट में रख देंगे और ये जैसे ही आपका टेम्परेचर बढ़ेगा यहाँ पर का प्रतिरोध क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। और जैसे ये वाला प्रतिरोध आर फोर की वैल्यू चेंज हो जाएगी तो आपका ये वाला रेशियो और ये रेशियो चेंज हो जाएगा और रेशियो जैसा चेंज होगा रिले ऑपरेटिंग कॉइल से करंट जाने लगेगा और करंट जैसे ही फ्लो होगा तो ये वाला एनर्जाइज्ड होगा और ये वाला आपका ट्रिप सर्किट को क्लोज कर देगा और सर्किट ब्रेकर का कॉन्टैक्ट ओपन हो जाएगा।
तो ये नॉर्मल अवस्था में बैलेंस रहता है। इस तरह का हम लोग प्रतिरोध सेलेक्ट करते हैं कि ये पूरा ब्रिज बैलेंस रहता है, लेकिन जैसे ओवर टेम्परेचर होगा तो इसका प्रतिरोध की वैल्यू चेंज होगी, प्रतिरोध की वैल्यू चेंज हो जाएगी तो ये पूरा ब्रिज अनबैलेंस हो जाएगा। और यहाँ पर हम लोग रिले ऑपरेटिंग कॉइल लगाएंगे जिस कॉइल से करंट फ्लो होने लगेगा और ये पर्याप्त मैग्नेट बनाकर ट्रिप सर्किट को क्लोज करके सर्किट ब्रेकर को ऑपरेट करा देगा। तो इसको हम लोग टेम्परेचर सेंसर या over over temperature protection of alternator कहते हैं। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। इसके अलावा अल्टरनेटर के अंदर एक इंटर टर्न प्रोटेक्शन होता है, ये बहुत आसान है, समझ लीजिए शॉर्ट के अंदर। तो मान के चलिए ये आर फेज है, बड़ा बड़ा जो अल्टरनेटर रहता है इसमें प्रत्येक फेज के अंदर हम लोग क्या करते हैं, नंबर ऑफ इस तरह का पैरेलल वाइंडिंग करते हैं ताकि इससे करंट रेटिंग हमारे अल्टरनेटर की बढ़ जाए। तो आर फेज में मान के चलिए दो वाइंडिंग हम लोग बांधा, इसी तरह वाई के लिए और बी के लिए, तो अलग अलग फेज के लिए हम लोग ये प्रोटेक्शन करेंगे। तो क्या होता है इसके अंदर कि मान के चलिए हम क्या किया, Differential Relay लगाया, ठीक है। यहाँ पर इस तरह का ध्यान से देखिएगा, Differential Relay हम लोग लगाएंगे यहाँ पर, और ये Differential Relay के अक्रॉस जैसे पहले हम लोग बात किया था यहाँ पर रिले ऑपरेटिंग कॉइल लगाएंगे। लेकिन अगर मान के चलिए यहाँ पर ये यहाँ से आपका 100 एम्पियर करंट आ रहा था और इधर से भी 100 एम्पियर करंट जा रहा था अल्टरनेटर से, कोई दिक्कत नहीं था, ठीक है। तो ये 100 एम्पियर जा रहा था, इधर भी 100 एम्पियर है, यहाँ से 5 एम्पियर आ रहा था, इधर से 5 एम्पियर, यहाँ पर कोई करंट नहीं जा रहा था, जीरो जा रहा था, कोई दिक्कत नहीं था। लेकिन अगर मान के चले ये आपस में, और यहाँ पर 100 एम्पियर है तो यहाँ पर दो रास्ता बना दिया है तो ये डिवाइड हो गया, यहाँ से मान के चलिए 50 एम्पियर, इधर से मान के चलिए 50 एम्पियर, वापस यहाँ पर जुड़कर ये 100 एम्पियर हो जा रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक। लेकिन अगर मान के चलिए कि ये आपस में टर्न शॉर्ट कर जाए, टर्न अगर शॉर्ट कर जाता है तो क्या ये वाला Differential Relay इसको सेंस करेगा? तो नहीं करता है। इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, इंटर टर्न प्रोटेक्शन का उपयोग करते हैं अल्टरनेटर के अंदर। क्या करेंगे उसके अंदर आगे बात करें, पहले ये समझिए कि अगर फॉल्ट हो गया यहाँ पर शॉर्ट हो गया, तो अगर मान के चलिए 50 था, शॉर्ट हो गया तो यहाँ पर 60 एम्पियर फ्लो होना, तो बाकी करंट किधर से फ्लो होगा, तो 40 एम्पियर इधर से अब बचा, तो 40 और 60 मिलकर टोटल कितना हो रहा है, तो यहाँ पर 100 ही एम्पियर आ रहा है, तो इधर भी 100 और यहाँ पर भी 100, तो इस वाले कॉइल के अंदर कोई भी करंट के अंदर चेंजिंग नहीं, यानी जीरो करंट फ्लो होगा यदि आपका आपस में इंटर टर्न फॉल्ट हो जाता है तो भी, ठीक है। तो ये अल्टरनेटर के अंदर जो डिफरेंशियल प्रोटेक्शन हम लोग लगाए हुए थे, ये अगर इंटर टर्न फॉल्ट हो जाता है तो उसको सेंस नहीं कर पाता है, उसके लिए हम लोग अलग से इंटर टर्न फॉल्ट प्रोटेक्शन का यूज़ करते हैं। तो उसके लिए क्या है, सेम पहले ही की तरह हम लोग अलग से सीटी लगा देंगे, यहाँ पर दो सीटी लगा देंगे और इसको आपस में इस तरह से कनेक्ट कर देंगे कि यहाँ पर नॉर्मल के अंदर कोई भी जो भी करंट जा रहा है इसके अंदर, मान के चलिए पहले 50-50 जा रहा था नॉर्मल कंडीशन के अंदर, तो इसका जो 50 एम्पेयर की वजह से ईएमएफ हो रहा था और यहाँ पर 50 एम्पेयर की वजह से ईएमएफ हो रहा था, ये 5 वोल्ट इधर भी जनरेट कर दिया, 5 वोल्ट इधर भी जनरेट किया, दोनों का वोल्टेज सेम, और वोल्टेज सेम होगा तो करंट फ्लो नहीं होगा। और यहाँ पर क्या लगाए हुए हैं, रिले ऑपरेटिंग कॉइल लगाए हुए हैं, तो इसके अंदर कोई भी करंट फ्लो नहीं होगा इक्वल वोल्टेज की वजह से, ठीक है। यानी कि आपका दोनों पोटेंशियल सेम है, जब पोटेंशियल सेम रहता है तो करंट फ्लो नहीं होगा, पोटेंशियल का डिफरेंस होना ज़रूरी है। तो ये नॉर्मल अवस्था की बात होगी, लेकिन आपस में इंटर टर्न फॉल्ट हुआ तो मान के चल रहे थे क्या आपका 60 एम्पेयर इधर से फ्लो होने लगा, 40 एम्पेयर इधर से फ्लो होने, तो एक से साठ वो करंट फ्लो होगा 60 एम्पेयर, तो यहाँ पर अब पहले की तुलना में क्या ज़्यादा वोल्टेज होगा, तो मान के चल रहे हैं कि यहाँ पर 7 वोल्ट हुआ, यहाँ पर पहले से कम करंट आ रहा है तो यहाँ पर कम वोल्टेज जनरेट करेगा, और यहाँ पर लगभग आपका मान के चल रहे हैं तीन तीन वोल्ट जनरेट हुआ, ठीक है। तो अब वोल्टेज का अंतर कितना हुआ, चार वोल्ट का अंतर हुआ पोटेंशियल डिफरेंस, जिसकी वजह से अब क्या होगा, करंट फ्लो होगा और इस रिले ऑपरेटिंग कॉइल से करंट फ्लो होने लगेगा, और जिसके कारण आपका क्या होगा, ये एनर्जाइज्ड हो जाएगा और सर्किट ब्रेकर कॉन्टैक्ट को ओपन करने का काम करेगा। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इंटर टर्न फॉल्ट प्रोटेक्शन बोलते हैं। यानी आपस में इंटर टर्न हो जाएगा, टर्न के अंदर अगर शॉर्ट होता है तो उसके लिए अलग से प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इंटर टर्न फॉल्ट प्रोटेक्शन बोलते हैं। तो ये आपको क्लियर हो गया। अगर आपका केवल Differential Relay रहेगा तो इंटर टर्न फॉल्ट को वो सेंस नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो ये सब इंपॉर्टेंट टॉपिक है। टेम्परेचर टेम्परेचर अगर बढ़ जाएगा तो भी अल्टरनेटर में किस तरह से फॉल्ट प्रोटेक्शन होगा, और आपस में इंटर टर्न फॉल्ट होगा तो किस तरह से। ये एक फेज के लिए देखा है, इसी तरह वाई के लिए, इसी तरह के बी के लिए, सब जगह पर इंटर टर्न फॉल्ट प्रोटेक्शन उपयोग किया जाएगा। ये आपका डिफरेंशियल से रिलेटेड बात हो गई। अगर हम लोग बात करें ट्रांसफार्मर से, तो ट्रांसफार्मर से एक तो आपका Differential Relay यूज़ होता है जिसकी चर्चा हम लोग कर लिया, इसके अलावा एक आपका बखोल्स रिले यूज़ होता है। तो रफली डायग्राम आपको बखोल्स रिले का बता देते हैं कि आपका क्या होता है, ट्रांसफार्मर का जो मेन टैंक होता है इसके बीच में आपका क्या लगा हुआ होता है, बखोल्स रिले। इधर मेन टैंक होगा, ये बड़ा बना दिया हमने, थोड़ा छोटा बनेगा, ट्रांसफार्मर बड़ा रहेगा, बखोल्स रिले छोटा रहता है। तो ये बखोल्स रिले किसमें, रिले जिसके अंदर तेल भरा हुआ होता है उस रिले के अंदर यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर आपका पूरा तेल भरा हुआ होगा। नॉर्मल अवस्था में यहाँ पर जो भी आपका यहाँ पर हम लोग क्या रख देते हैं, एक मरकरी स्विच रख देते हैं, ये ओपन रहता है, कोई भी ये ऑपरेशन नहीं करता है। लेकिन जैसे यहाँ पर यहाँ ट्रांसफार्मर के अंदर फॉल्ट होगा तो यहाँ पर हेवी गैस प्रोड्यूस करता है, जिसकी वजह से ये वाला बेंड कर जाता है और ये जैसे मुड़ेगा ये सर्किट को क्लोज कर देगा और यहाँ से आपका ट्रिप सर्किट एनर्जाइज्ड हो जाएगा। दूसरा अगर माइनर फॉल्ट हुआ तो गैस थोड़ा थोड़ा आकर जमा हो जाएगा ऊपर में और यहाँ पर का सर्किट को क्लोज कर देता, ऊपर में एक और मरकरी स्विच होगा जिससे अलार्म बजने लगता है। तो ये बखोल्स रिले आपसे पूछा जाता है कि किस सिद्धांत पर काम करता है, तो ये गैस एक्चुएटेड रिले होता है। जैसे ही आपका हेवी शॉर्ट सर्किट होगा या आपका माइनर फॉल्ट होगा तो उसके अनुसार यहाँ पर तेल का डिकम्पोजिशन होगा और गैस प्रोड्यूस होगा और उस गैस की वजह से बकहोल्स रिले ऑपरेट करेगा। मेजर फॉल्ट होगा, ज़्यादा गैस निकलेगा तो यहाँ वाले स्विच को क्लोज कर देगा और ट्रिप सर्किट आपका एनर्जाइज्ड हो जाएगा। माइनर फॉल्ट होगा तो ऊपर में गैस जमा होगा जिससे अलार्म सर्किट एनर्जाइज्ड हो जाएगा। और गैस आपका ये जो बखोल्स रिले कहाँ पर लगा हुआ होता है तो मेन ट्रांसफार्मर टैंक और कंजर्वेटर टैंक के बीच में लगा हुआ होता है। केवल तेल वाले ट्रांसफार्मर के अंदर इसका यूज़ किया जाता है। तो ये बखोर्स रिले का भी उपयोग करते हैं हम लोग ट्रांसफार्मर प्रोटेक्शन के लिए। अब बात आती है ट्रांसमिशन प्रोटेक्शन में। हम लोग ट्रांसमिशन प्रोटेक्शन के अंदर या फीडर प्रोटेक्शन के लिए एक तो डिफरेंशियल की बात किया, लेकिन डिफरेंशियल प्रोटेक्शन का ही हायर वर्जन आया ट्रांसले प्रोटेक्शन। तो जो भी आपका ट्रांसमिशन होगा इस ट्रांसमिशन के साथ सीटी लगा देंगे और इस सीटी की सहायता से हम लोग क्या लगा देंगे, मैग्नेट ये ओवर करंट रिले लगा देंगे, ठीक है। तो ओवर करंट रिले आपका पढ़ा हुआ हुआ आई होप पढ़ा हुआ होगा। तो उसमें हम लोग क्या लगाते हैं, यहाँ पर डिस्क लगा देते हैं और सेम इसी तरह का यहाँ पर दूसरे साइड हम लोग क्या लगा देंगे, सीटी लगा देंगे और इसकी सहायता से यहाँ पर अपर मैग्नेट और लोअर मैग्नेट लगा देंगे, ठीक है। और बीच में आपका क्या लगा हुआ होगा, डिस्क लगा होगा। तो जैसे यहाँ पर आपस में जो कनेक्शन होगा इसके लिए केवल हमारे पास एडवांटेज ये होता है कि दो वायर हम लोग को रन कराने की ज़रूरत पड़ती है। तो इससे पहले Differential Relay जो बात की उसमें तीन वायर रन कराना पड़ेगा ट्रांसमिशन प्रोटेक्शन के लिए। लेकिन इस तरह का आप अपर मैग्नेट लोअर मैग्नेट यानी ओवर करंट इंडक्शन रिले लगा दीजिएगा दोनों साइड, तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रांसले प्रोटेक्शन या मर्सराइज प्रोटेक्शन ऑफ ट्रांसमिशन या फीडर भी कहते हैं। तो याद रखिएगा इसको। तो इसमें क्या होगा, जैसे ही नॉर्मल करंट है दोनों साइड से करंट की वैल्यू सेम होगा तो करंट की वैल्यू सेम, तो यहाँ पर जो आपका टॉर्क प्रोड्यूस होगा यहाँ पर दोनों सेम होगा, एक दूसरे को कैंसिल कर देगा और कोई भी रोटेशन नहीं होगा। लेकिन जैसे ही फॉल्ट हो जाता है तो यहाँ पर की वैल्यू करंट की चेंज हो जाएगी, यहाँ पर का चेंज हो जाएगा। तो इसके इसके अकॉर्डिंग क्या होगा, यहाँ पर करंट फ्लो होने लगेगा, करंट फ्लो होगा तो ये पर्याप्त टॉर्क डेवलप कर देगा और आपका दोनों साइड से सर्किट ब्रेकर को कॉन्टैक्ट को ओपन कर देगा। तो नॉर्मल कंडीशन में कोई भी इसके अंदर दोनों करंट सेम होने की वजह से एक दूसरे को कैंसिल कर देता है और कोई भी टॉर्क डेवलप नहीं होता है। लेकिन जैसे फॉल्ट होगा, चाहे लाइन टू लाइन हो चाहे लाइन टू अर्थ फॉल्ट हो, तो इधर का सीटी इधर का सीटी में करंट चेंज होगा, करंट की वैल्यू चेंज करेगी तो इस वाले नीचे ओवर करंट इंडक्शन रिले के अंदर करंट फ्लो होने लगेगा और ये पर्याप्त टॉर्क डेवलप करके डिस्क को रोटेट कराएगा और सर्किट को ट्रिप सर्किट को क्लोज कराएगा। ट्रिप सर्किट क्लोज होगा तो सर्किट ब्रेकर का कॉन्टैक्ट दोनों साइड से ओपन कर देगा। एडवांटेज इसमें क्या मिलता है कि हम लोग को केवल दो ही वायर रन कराने की ज़रूरत पड़ती है, यानी जो पायलट वायर होगा ये दो ही वायर होगा, तो अब पहले की तुलना में ये इकोनॉमिकल होता है।
दो ही वायर हमको रन कराना पड़ेगा। लेकिन Differential Relay की बात कराएं तो उसके अंदर हम लोग को मिनिमम तीन वायर रन कराना होता है, तो वो ज़्यादा कॉस्टली होता है, इसीलिए Differential Relay का यूज़ ट्रांसमिशन में नहीं किया जाता था। उसके बाद ये वर्जन लाया गया ट्रांसले प्रोटेक्शन, लेकिन इसमें भी दिक्कत है कि कम से कम दो वायर आपको रन कराना पड़ेगा। तो इसका हायर वर्जन कौन सा है, तो इम्पिडेंस प्रोटेक्शन है। तो इम्पिडेंस प्रोटेक्शन में क्या करते हैं हम लोग, तो आपने पढ़ा होगा हम लोग सीटी लगा देते हैं और सीटी लगा देंगे और दूसरे साइड क्या लगा देंगे हम लोग, पीटी लगा देंगे। तो सीटी और पीटी की सहायता से आपका पूरा ट्रांसमिशन जितना भी इसका रेंज है उस पूरे ट्रांसमिशन का ये जेड मेजर करते हैं, यानी सीटी की सहायता से करंट मिल जाएगा और पीटी की सहायता से वोल्टेज मिल जाएगा। तो जेड बराबर हमको मालूम है क्या, V by I है ना। तो हमको यहाँ से करंट और वोल्टेज मिल जाएगा, जिसकी सहायता से हमको जो भी आपका इम्पिडेंस है वो मेज़र करेगा। तो इस पार्टिकुलर जोन का कितना इम्पिडेंस है ये इसको मेज़र करता रहेगा, और यदि नॉर्मल वैल्यू से इम्पिडेंस की वैल्यू घट जाती है तो ये इसको सेंस करके सर्किट ब्रेकर के कॉन्टैक्ट को ओपन करा देगा। तो ये सबसे अच्छा होता है, इसमें आपको वायर रन कराने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो जनरली हम लोग इम्पिडेंस रिले को या इसी को हम लोग डिस्टेंस रिले भी कहते हैं, तो इसका उपयोग हम लोग क्या करते हैं, ट्रांसमिशन प्रोटेक्शन के लिए या फीडर प्रोटेक्शन के लिए करते हैं। तो I hope आपको पूरा चीज़ क्लियर हुआ होगा। समराइज़ करते हैं आपको क्या क्या चीज़ हम लोग डिस्कस किया आज की इस वीडियो में। तो हम लोग सबसे पहले डिफरेंशियल प्रोटेक्शन की बात किया, डिफरेंशियल प्रोटेक्शन के बाद उसका एप्लीकेशन कहाँ कहाँ पर यूज़ करते हैं, तो अल्टरनेटर प्रोटेक्शन की बात किया, उसके बाद हम लोग ट्रांसफार्मर प्रोटेक्शन की बात किया, उसके बाद फीडर प्रोटेक्शन या ट्रांसमिशन प्रोटेक्शन, और इसके बाद हम लोग बस बार प्रोटेक्शन की बात किया। तो ये Differential Relay से सारी बात हुई। इसके बाद हम लोग अल्टरनेटर प्रोटेक्शन के अंदर डिफरेंशियल के अलावा इंपॉर्टेंट होता है आपका व्हीट स्टोन ब्रिज वाला प्रोटेक्शन, ओवर टेम्परेचर प्रोटेक्शन, और यह आपका होता है इंटर टर्न फॉल्ट प्रोटेक्शन। तो ये अल्टरनेटर प्रोटेक्शन से रिलेटेड बात होगी। ट्रांसफार्मर की बात करें तो ट्रांसफार्मर में डिफरेंशियल प्रोटेक्शन यूज़ होता है, इसके अलावा बखोल्स रिले प्रोटेक्शन यूज़ होता है। तो हमने बखोल्स रिले के बारे में भी आपको शॉर्ट के अंदर इंफॉर्मेशन दिया। इसके अलावा हम लोग ट्रांसमिशन की बात करें तो ट्रांसमिशन के अंदर आपका मेनली तौर से ये डिस्टेंस वाला प्रोटेक्शन, तो क्या दिक्कत था, Differential Relay भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसमें पायलट वायर अलग से दौड़ाना होता है, खर्चा बढ़ जाएगा, अनइकोनॉमिकल हो जाएगा, उसीलिए उसका हायर वर्जन ये ट्रांसले प्रोटेक्शन लाया गया। इंपॉर्टेंट है ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इसको अच्छे से आप डायग्राम प्रैक्टिस कर लीजिएगा। ट्रांसले प्रोटेक्शन की बात की और सबसे लास्ट में हमने इम्पिडेंस प्रोटेक्शन की बात किया, जो कि नॉर्मली ट्रांसमिशन के अंदर प्रोटेक्शन के लिए यूज़ होता है, जो कि वी और आई का रेशियो को मेज़र करता रहता है। जैसे ही फॉल्ट होगा तो Z की वैल्यू, इम्पिडेंस की वैल्यू घटेगी और जैसे घटेगा ये इसको सेंस करके सर्किट ब्रेकर के कॉन्टैक्ट को ओपन करेगा। तो I hope आपको ये सारा कंटेंट बहुत अच्छा लगा होगा, सारा चीज़ समझ में आया होगा। यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों को वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। मिलते हैं मिलते हैं नई वीडियो में। Thank you.